नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम रेलवे ग्रुप डी के टोटल सत्तानवे शिफ्ट में हमारे देश की प्रमुख नदी, उसकी सहायक नदी, बांध और झील वगैरह से जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सारे प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो 6 तारीख और 7 तारीख के पहले शिफ्ट के प्रश्नों को भी मैंने इसमें शामिल किया हुआ है। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जो कि बार-बार इसमें रिपीट हुए हैं। और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। ग्रुप डी के शुरुआती 81 शिफ्ट की अगर आप लोग ई बुक डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर जो भी आपके प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को शिफ्ट वाइज टॉपिक के अनुसार शामिल किया गया है। तो अगर आप लोग चाहें तो इस ई बुक को भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी फ्री पीडीएफ के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहां पर क्लिक करके आप लोग फ्री में पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, ये 6 तारीख को पूछा गया था कि लोक पावनी और जो हमारी भवानी नदियां हैं ये आपके किसकी सहायक नदी हैं। तो ध्यान रखिएगा ये दोनों हमारे कावेरी की सहायक नदियां हैं। कावेरी नदी की अगर हम लोग बात करें तो यह दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी है। हरांगी हो गई, हेमावती है, सिमसा है। इसके अलावा अगर हम लोग लक्ष्मण तीर्थ की बात करें, नोयल की बात करें, अमरावती की बात करें तो ये सारी कावेरी की सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि राजस्थान में पश्चिम में बहने वाली कौन सी नदी है जो कि स्थल पर ही लुप्त हो जाती है। तो ध्यान रखेंगे इस नदी का नाम है लूनी नदी। लूनी नदी की अगर हम लोग बात करते हैं तो अरावली पर्वत के पास जो नाग का पहाड़ है तो वहाँ से ये नदी ओरिजिनेट होती है और उसके बाद गल्फ ऑफ जो रन ऑफ कच्छ है उसमें जाकर के ये नदी विलुप्त हो जाती है। अगला प्रश्न पूछा गया, ये आज पूछा गया था कि नर्मदा नदी किस राज्य से होते हुए अरब सागर में गिरती है। तो सिंपल सा प्रश्न है, आप सभी को पता होना चाहिए कि ये नदी हमारी गुजरात से होते हुए जा करके अरब सागर में मिल जाती है। बाकी नर्मदा नदी की अगर हम लोग बात करें तो मध्य प्रदेश में जो अमरकंटक की चोटी है वहाँ से नर्मदा नदी निकलती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के बीच किस विवादित नदी पर हीराकुंड बांध स्थित है। तो भारत का सबसे लंबा नदी बांध है और ये आपको उड़ीसा में महानदी के ऊपर देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। तो सिंपल सा प्रश्न है, जो हमारी कोसी नदी है इसको हम लोग बिहार के शोक के नाम से जानते हैं। वहीं पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो दामोदर नदी है उसे हम लोग पश्चिम बंगाल के शोक के नाम से जानते हैं।
अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगोत्री हिमनद से निकलती है? तो सिंपल सा प्रश्न है, जो हमारी गंगा नदी है वो आपके गंगोत्री हिमनद से निकलती है। अगला प्रश्न पूछा गया, ये प्रश्न कई बार रिपीट हुआ है कि ब्रह्मपुत्र नदी को किस स्थान पर सांगपो के नाम से जाना जाता है? तो ब्रह्मपुत्र नदी के अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग नाम हैं, जैसे कि इसको सांगपो कहा जाता है तिब्बत में, अरुणाचल प्रदेश में इसी को हम लोग दिहांग कहते हैं, असम में इसी नदी को ब्रह्मपुत्र कहा जाता है और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को ही हम लोग जमुना के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि कृष्णा नदी की सहायक नदी भीमा किन राज्यों से बहती है? तो भीमा नदी की अगर हम लोग बात करें तो ये आपके महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना राज्यों से होकर के बहती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि बनास किसकी सहायक नदी है? सिंपल सा प्रश्न है, बनास हमारे चंबल की सहायक नदी है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो चंबल नदी है वो आपके मध्य प्रदेश में जनापांव की पहाड़ियों से निकलती है और उसके बाद में उत्तर प्रदेश राज्य में ये नदी यमुना नदी में जाकर के मिल जाती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि कौन सी नदी पंजाब राज्य में नहीं बहती है? तो ये सारे ऑप्शन थे जैसे कि ब्राह्मणी, ब्यास, सिंधु और सतलुज। तो ब्राह्मणी नदी के बारे में आपको पता ही होगा, ये नदी हमारे उड़ीसा राज्य में बहती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के किनारे कौन सा उद्योग है? तो पश्चिम बंगाल जूट के उत्पादन में अग्रणी राज्य है और हुगली नदी के किनारे जूट से जुड़े हुए उद्योग आपको देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया कि ताप्ती नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो ताप्ती नदी की अगर हम लोग बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में जो आपके मुल्ताई में गाविलगढ़ की पहाड़ियाँ हैं वहाँ से हमारी ताप्ती नदी निकलती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि गोमुख से एक सौ तिरानवे किलोमीटर चलकर अलकनंदा में मिलने वाली नदी का नाम क्या है? तो इस नदी को हम लोग भागीरथी कहते हैं और ये दोनों नदियां जब आपस में आकर के मिल जाती हैं तो उसके बाद इसी नदी का नाम हो जाता है गंगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि गोदावरी नदी का उद्गम स्थल क्या है? गोदावरी नदी की अगर हम लोग बात करें तो नासिक के पास में जो त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियां हैं वहां से आपकी गोदावरी नदी निकलती है। राजस्थान में किस नदी को पुनर्जीवित करने के लिए एक प्रोग्राम चलाया गया? ध्यान रखिएगा, ये हमारे भारत की सबसे छोटी नदी है। पिछले साल जीडी में ये प्रश्न पूछा गया था। तो अरवरी इस नदी का नाम है और इसी नदी को पुनर्जीवित करने के लिए राजस्थान में एक प्रोग्राम चलाया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि दक्षिण भारत में पेना नदी किस पर्वत से निकलती है? तो पेना नदी की अगर हम लोग बात करें तो कर्नाटक में जो नंदी की पहाड़ियां हैं वहां से हमारी ये पेना नदी निकलती है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि अलकनंदा और भागीरथी नदी आपस में कहाँ मिलती हैं? तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो दोनों हमारी नदियां हैं ये आपके देवप्रयाग में आकर के मिलती हैं। यहाँ से आप लोग देख भी सकते हैं कि सतोपंथ और मिलाम से विष्णु गंगा और धौली गंगा निकलती हैं, ये विष्णु प्रयाग में मिलती हैं। फिर आपकी यही नदी अलकनंदा बन जाती है, जिसमें नंदका नदी नंदप्रयाग में मिलती है। कर्णप्रयाग में इसी में पिंडार नदी मिलती है। मंदाकिनी नदी इसमें मिलती है रुद्रप्रयाग में। और फाइनली देवप्रयाग में भागीरथी और आपकी अलकनंदा नदी मिलती है और उसी के बाद में इसका नाम हो जाता है गंगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि गोंडवाना क्षेत्र में कोयले का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो आपको ये ध्यान रखना है किस क्षेत्र में होता है। तो ये हमारे दामोदर नदी घाटी का क्षेत्र है जहां पर सबसे अधिक कोयले का उत्पादन होता है। कोयले से पहले भी कई प्रश्न आ चुका है, ध्यान रखिएगा। हमारे देश में सबसे ज़्यादा जो कोयले का भंडार है वो आपको झारखंड में मिलेगा, जबकि अगर हम लोग उत्पादन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो छत्तीसगढ़ सबसे ज़्यादा कोयले का उत्पादन करता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि भाखड़ा नागल बांध का निर्माण किस नदी के ऊपर किया गया है? तो ये जो आपका डैम है वो सतलज नदी के ऊपर बनाया गया है। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी यमुना के सहायक नदी नहीं है? बहुत बार यमुना के सहायक नदी से प्रश्न आ चुका है, तो ऑप्शन के अनुसार आपका गंडक था। बाकी अगर हम लोग यमुना के सहायक नदियों की बात करें तो हिंडन नदी है, हनुमान गंगा है, ससुर खादरी है, टोंस हो गया, गिरी है, चंबल है, बेतवा है, सिंध है, केन है, ये सारी हमारी यमुना के सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि भागीरथी नदी के ऊपर कौन सा बांध बनाया गया है? तो ध्यान रखिएगा जो हमारा टिहरी डैम है वो आपको भागीरथी नदी के ऊपर देखने को मिलेगा और ये हमारे भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी नेपाल में बहती है? तो नेपाल में बहने वाली नदी का नाम करनाली है। इसके अलावा सरजू है, काली या फिर शारदा हो गई, पूर्वी सरजू है, राप्ती है, ये सारी नदियां भी आपके नेपाल देश में बहती हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि ब्रह्मपुत्र नदी हिमालय के किस दिशा में प्रवाहित होती है? तो ब्रह्मपुत्र नदी की अगर हम लोग बात करते हैं, ऐसे आपने देखा होगा, ऐसे आती है, तो हिमालय इसके नीचे है, यानी कि हिमालय के उत्तर में ब्रह्मपुत्र नदी आपको देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व से पश्चिम की तरफ बहने वाली नदी है? तो ऑप्शन में गोदावरी, कृष्णा, कावेरी और नर्मदा था, तो नर्मदा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। इसी से मिलता जुलता एक और प्रश्न सेम शिफ्ट में पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी अरब सागर में गिरने वाली नदी है? तो ध्यान रखिएगा इसमें भी उत्तर हो जाएगा नर्मदा। बाकी अगर हम लोग अरब सागर में गिरने वाली नदियों की बात करें तो लूनी नदी है, साबरमती नदी है, माही नदी है, नर्मदा, ताप्ती, मांडवी, जुआरी, शरावती, ये सारी अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत के पश्चिम से कौन सी हिमालयी नदी निकलती है? तो ऑप्शन में सिंधु, लूनी, अलकनंदा और भागीरथी था। और इसके हिसाब से जो हमारी सिंधु नदी है वो आपके पश्चिम में बहने वाली हिमालय से निकलने वाली नदी है। अगला प्रश्न था कि निम्नलिखित नदी और उसके किनारे बसे शहरों का मिलान करिए। तो गोदावरी के किनारे नासिक था, साबरमती के किनारे अहमदाबाद था, इसी प्रकार से हुगली के किनारे था कोलकाता। अगला प्रश्न पूछा गया कि महानदी किस राज्य की सबसे लंबी नदी है? तो सिंपल सा प्रश्न है, ये उड़ीसा की सबसे लंबी नदी है। अगला प्रश्न है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन किस बांध से संबंधित है? तो ये जो हमारा आंदोलन है वो आपके सरदार सरोवर डैम के संरक्षण से संबंधित है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन की जो शुरुआत है वो 1985 में किया गया था। अच्छा, एक महिला हैं जो कि नर्मदा बचाओ आंदोलन के लिए काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहती हैं, तो उनका नाम आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। अगला प्रश्न पूछा गया कि 1970 में किस बांध का निर्माण किया गया था जिसके कारण विस्थापित लोगों को अभी तक मुआवजा नहीं मिला है? तो ध्यान रखिएगा, ये डैम आपके मध्य प्रदेश में बना हुआ है और नाम इसका है तवा डैम। अगला प्रश्न पूछा गया कि मांजरा, पूर्णा और वर्धा ये किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये सारी हमारी गोदावरी की सहायक नदियां हैं। बाकी अन्य नदियों की बात करें अगर हम लोग तो प्राणहिता, इंद्रावती, सबरी, मनेर, मंजीरा ये सारी गोदावरी की सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि बूढ़ा बलंगा और बैतरणी नदियों का उद्गम स्थान किस राज्य में स्थित है? तो ये दोनों ही नदियां हमारे उड़ीसा राज्य में बहती है। तो उड़ीसा की अगर हम लोग प्रमुख नदियों की बात करें तो कोयना हो गया, महानदी है, इसके अलावा आपकी भार्गवी रिवर है, ब्राह्मणी है, इब नदी है, धमरा रिवर है, तो ये सारी उड़ीसा में बहने वाली नदियां हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगोत्री हिमनद से निकलती है? मैं आपको बता ही चुका हूं, नाम इसका है गंगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि गोसी खुर्द सिंचाई प्रोजेक्ट किस राज्य में स्थित है? तो ये जो हमारा सिंचाई प्रोजेक्ट है ये आपको महाराष्ट्र में गोदावरी की सहायक नदी बेन गंगा पर देखने को मिलेगा और इसी को हम लोग इंदिरा सागर सिंचाई परियोजना के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि इनमें से कौन यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो यमुना की सहायक नदियां मैं आपको बता ही देता हूं, हिंडन, हनुमान गंगा, ससुर खदेरी, टोंस, गिरी, बेतवा, सिंध, ये सारी यमुना की सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न सिंपल सा कि सरदार सरोवर डैम किस नदी पर है? तो ये आपके नर्मदा नदी पर बना है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि इंदिरा गांधी नहर किस राज्य से गुजरती है? तो ये जो नहर है वो आपके राजस्थान से होकर के गुजरती है। आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि जहाँ पर हमारे सतलज और ब्यास नदियों का संगम होता है वहीं पर हरिके बैराज बनाया गया है और वहीं से आपके इंदिरा गांधी नहर का निर्माण शुरू हुआ था। अगला प्रश्न कि धुआंधार जलप्रपात का निर्माण किस नदी के द्वारा होता है? बहुत ही ज़्यादा फेमस है और ये आपके नर्मदा नदी के द्वारा बनाया गया है। अगला प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है? तो इसका नाम है महादाई। क्या नाम है? महादाई इसका नाम है। सॉरी, कौन सी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है ये पूछा गया था, तो उसमें महादाई दिया गया था। महादाई के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये हमारे गोवा और कर्नाटक में बहने वाली नदी है। अगला प्रश्न पूछा गया कि गोदावरी नदी के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो गोदावरी नदी के बारे में आपको ध्यान रखना है कि महाराष्ट्र में नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियों से यह नदी निकलती है। प्रायद्वीपीय भारत की यह सबसे लंबी नदी है और इसे हम लोग दक्षिण की गंगा के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि पेरियार नदी किस राज्य में बहती है? तो पेरियार नदी की अगर हम लोग बात करें तो ये केरल राज्य में बहती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि अमरकंटक की पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है? तो तीन नदी निकलती है, एक नर्मदा हो गई, एक नदी हमारी सोन है और एक नदी का नाम है बोहिला। तो ये तीन नदियां अमरकंटक से निकलती हैं। अगला प्रश्न कि कुमायूं हिमालय किन दो नदियों के बीच स्थित है? कुमायूं हिमालय की बात करें तो ये आपके सतलज और काली नदियों के बीच स्थित है। सिंधु और सतलज के बीच में हमारा पंजाब हिमालय है। काली से तिस्ता के बीच में आपको नेपाल हिमालय मिलेगा। तिस्ता से दिहांग के बीच में आपको असम हिमालय देखने को मिलेगा। तो यहाँ से भी तीन से चार बार प्रश्न आए हैं, अच्छे से इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी मालवा के पठार से निकलती है? ऑप्शन में बेतवा, केन, चंबल और काली दिया गया था। तो ध्यान रखिएगा मालवा के पठार से हमारी ये, सॉरी ऑप्शन में नहीं दिया गया था, मतलब ये चारों नदियां हैं जिसमें से आपकी बेतवा नदी ऑप्शन में दिया गया था। तो ये चारों नदियां आपके मालवा के पठार से निकलती हैं। अगला प्रश्न कि सिंधु और ब्रह्मपुत्र के बीच कौन सा भूभाग 2500 किलोमीटर फैला हुआ है? तो ये हमारा हो जाएगा हिमालय पर्वत। गंगा नदी में कोलीफॉर्म बैक्टीरिया का मुख्य कारण क्या है? तो जो आपके जली हुई लाशों का निस्तारण किया जाता है, इसी के कारण जो ई कोली नाम का बैक्टीरिया है वह आपको गंगा नदी में देखने को मिलेगा।
अगला प्रश्न कि जम्मू कश्मीर से बहने वाली अंतर्राष्ट्रीय नदी कौन सी है? तो इस नदी का नाम है सिंधु नदी। सहायक नदियों की बात करें तो जास्कर, झेलम, चिनाब, ब्यास, सतलुज, हाकरा, श्योक, काबुल, गिलगित, स्वात, खुर्रम, ज्योब, ये सारी सिंधु की सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न, बिहार का शोक किसे कहा जाता है? तो ये मैंने आपको बता ही दिया है, कोसी नदी को बिहार का शोक कहते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है? तो ध्यान रखिएगा जो गंडक है ये आपके ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है। अगला प्रश्न पूछा गया कि लिंगन मक्की नाम का जो डैम है वो निम्न में से किस नदी के ऊपर बनाया गया है? तो ये जो डैम है वो आपको कर्नाटक पर शरावती नदी के ऊपर देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि सिंधु नदी का कितने प्रतिशत जल का उपयोग भारत करता है? तो ध्यान रखिएगा जो 20% जल है इसका उपयोग हमारे भारत देश के द्वारा किया जाता है। सिंधु नदी के जल को लेकर के एक समझौता हुआ था जिस पर हमारे भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान ने कराची में हस्ताक्षर किया था। पैंथालासा क्या है? तो ध्यान रखिएगा ये आपका सुपर महासागर है, यानी कि एक समय धरती के ऊपर सिर्फ एक ही महासागर था, उसका नाम पैंथालासा था, और एक ही महाद्वीप था जिसका नाम था पैंजिया। अगला प्रश्न कि उमानंदा द्वीप किस नदी में स्थित है? तो उमानंदा जो कि सबसे छोटा नदी द्वीप है ये आपको असम में ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर देखने को मिलेगा। श्योक किसकी सहायक नदी है? तो ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, ये सिंधु की सहायक नदी है। अगला प्रश्न पूछा गया कि 724 किलोमीटर लंबी कौन सी नदी मध्य प्रदेश से निकलकर अरब सागर में गिरती है? तो इसका नाम तापी या फिर ताप्ती नदी है। बाकी डिटेल मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। अगला प्रश्न पूछा गया, ये तो 3 से 4 बार ये भी आ चुका है कि ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा निर्मित विश्व के सबसे बड़े नदी द्वीप का नाम क्या है? तो इसका नाम है मांजुली, और सबसे छोटा आपका उमानंदा है, और मयूर द्वीप भी आपको ब्रह्मपुत्र नदी में ही देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न कि महाबलेश्वर की पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है? तो यहाँ की पहाड़ियों से आपको कृष्णा नदी देखने को मिलेगी। हालांकि कोयना नदी, वेन्ना नदी, सावित्री और गायत्री नदी ये भी हमारे महाबलेश्वर की पहाड़ियों से निकलती हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि जास्कर, नुब्रा और श्योक किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये सारी हमारी सिंधु की सहायक नदियां हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न कि बारी दोआब किन दो नदियों के बीच का क्षेत्र है? तो रावी और ब्यास नदियों के बीच का जो क्षेत्र है इसे हम लोग बारी दोआब कहते हैं। इसी प्रकार से जो दोआब है ये गंगा और यमुना के बीच का क्षेत्र है। बिस्त दोआब ब्यास और सतलुज के बीच का क्षेत्र है। और जेच दोआब की बात करें तो ये हमारे झेलम और चिनाब के बीच का क्षेत्र है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से बांध का फंक्शन क्या है? तो पेयजल और औद्योगिक उपयोग हेतु जल सिंचाई, बाढ़ नियंत्रण, जल विद्युत उत्पादन, इनलैंड नेविगेशन, ये सारे हमारे बांध के फंक्शन होते हैं। अगला प्रश्न कि कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है? तो महाबलेश्वर की पहाड़ियों से ये निकलती है। बाकी मैं आपको बता ही चुका हूँ कि यहाँ से टोटल पाँच नदियाँ निकलती हैं। अगला प्रश्न कि ओंग और टेल नदी की सहायक नदियाँ कौन सी है? तो ध्यान रखिएगा जो महानदी है ये आपके, हाँ, जो महानदी है इसकी सहायक नदियों के नाम है ओंग और टेल। अगला प्रश्न कि दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो गोदावरी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। छोटा नागपुर के पठार से कौन सी नदी निकलती है? तो दामोदर नाम की जो नदी है ये आपको छोटा नागपुर के पठार से निकलते हुए दिखाई देगी। अगला प्रश्न कि भारत के कुछ राज्यों में आम्र वर्षा कब होती है? तो ध्यान रखिएगा ग्रीष्म ऋतु में आपको आम्र वर्षा देखने को मिलेगी। अभी प्रश्न यह भी पूछा गया था कि किन राज्यों में आम्र वर्षा देखने को मिलती है? तो ध्यान रखिएगा जो कर्नाटक और केरल जैसे हमारे पश्चिम वाले राज्य हैं यहाँ पर ये आम्र वर्षा आपको देखने को मिलेगी। वर्षा ऋतु के बाद ITCZ यानी कि इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, इसका फुल फॉर्म ऑलरेडी पूछा गया है। ये किस दिशा में बढ़ता है? तो ये आपके वर्षा ऋतु के बाद में दक्षिण दिशा की ओर बढ़ता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत सरकार के द्वारा जो बाढ़ पुनर्वास और सुधार कार्यक्रम है इसको कब शुरू किया गया? तो अप्रैल 2012 में इसकी शुरुआत हुई थी। नदी विसर्प का निर्माण कैसे होता है? तो आपको ध्यान रखना है कि जब नदी का जो ढाल है वो अत्यंत मंद हो जाता है तो उस स्थिति में नदी आपके सर्पीले मार्ग में प्रवाहित होती है और उसी के जरिए मिएंडर का निर्माण होता है। अगला प्रश्न कि दक्षिणी पश्चिमी मानसून से सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है? तो ये आपके पश्चिमी तट में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। अगला प्रश्न कि कौन सी नदी कच्छ के रन में जाकर के गिरती है? तो ये वही हमारी लूनी नदी है जो कि कच्छ के रन में जाकर के विलुप्त हो जाती है। अगला प्रश्न कि नदियाँ जब पर्वतों से निकलती हैं तो समुद्र में मिलने से पहले कई बार धाराओं में बढ़ जाती हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? तो इसे हम लोग अरीय अपवाह प्रतिरूप कहते हैं या फिर रेडियल ड्रेनेज पैटर्न के नाम से इन्हें जाना जाता है। अगला प्रश्न कि बांध के संरक्षण से क्या संबंधित नहीं है? तो ये आपका था आर्थिक, पर्यावरण, सामाजिक संरचना, मनोविज्ञान, तो मनोविज्ञान हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। बाकी ये आपको ध्यान रखना है, ये कई सारे हमारे डैम हैं जो कि आपके बनाए गए हैं जम्मू कश्मीर में, जैसे कि मंगला डैम की अगर हम बात करें तो ये झेलम नदी के ऊपर बना हुआ है। बगलिहार डैम की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके चिनाब नदी पर है।
थीन डैम की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपको रावी नदी पर मिलेगा। ब्यास नदी के ऊपर पोंग डैम है और सतलुज नदी के ऊपर आपको भाखड़ा नांगल बांध देखने को मिलेगा। बाकी ये हमारी सिंधु नदी है जो कि सिंगी खंबाब से निकलती है और ये सारी सिंधु की सहायक नदियां हैं। तो इस प्रकार से जो भी हमारे नदी और उससे संबंधित सहायक नदियों से प्रश्न पूछे गए थे उन सारे प्रश्नों को हमने डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा अगर आप किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो वह भी नीचे कमेंट में बता सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।